minecraft SURVIVAL SERIES के एक और ब्रांड न्यू एपिसोड में आप लोगों का स्वागत है। तो गाइस, जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि मेरे को बिल्ड करना काफ़ी अच्छा लगता है, चाहे वो कोई कैसल हो, घर हो या कोई फार्म हो, तो उसके लिए अपन को काफ़ी सारी वुड यूज़ में आती है। इसलिए मैंने सोचा कि बार बार वुड काटने से अच्छा है एक बार ही उसका ऑटोमेटिक फार्म बना ले, ताकि अपन को लगातार वुड मिलती रहे, चाहे वो किसी भी टाइप की वुड हो, चाहे ओक हो, बर्च हो, डार्क ओक हो, कोई से भी टाइप की, तो मेरे को लगातार वुड मिलती रहेगी। तो इसलिए मैंने आज डिसाइड किया कि अपन आज बनाएंगे UNLIMITED WOOD FARM। जी हाँ, इससे अपन को आसानी से बहुत ही सारी वुड मिल जाएगी। तो बहुत ही ज़्यादा इजी फार्म है और बहुत ही सारी वुड they देगा ये, तो अपना काम भी हो जाएगा। तो अपन को जब भी कुछ बनाना पड़ेगा कैसल या कुछ भी, तो अपन सीधे अपने फार्म से जाके वुड ले आएंगे। तो चलो मैं जल्दी से उस जगह पे जाके दिखाता हूँ कि अपन कहाँ पे फार्म बनाने वाले हैं और आपको सामान भी दिखाता हूँ अपन को क्या-क्या चाहिए। अपन फार्म को बनाने वाले हैं यहाँ पे। ये पूरा एरिया मैंने खाली कर दिया था और इस चेस्ट में मैंने सामान रख दिया है। सबसे पहले अपन को थोड़ी बहुत चेस्ट चाहिए, उसके बाद में अपन को कोरल फैन चाहिए, आपको कोई सा भी यूज़ कर सकते हो क्योंकि ये लगाने के बाद में डेड हो जाएंगे। उसके बाद में कंपैरेटर रेल, अपन को डिटेक्टर रेल चाहिए। उसके बाद में थोड़े से ग्रास, एक dispenser, hopper, ladder, lever, fence और थोड़ा सा स्लाइम ब्लॉक, पिस्टन वगैरह, टीएनटी, स्लैब, पानी, रिपीटर और ये सारा सामान अपन को चाहिए होगा। तो चलो फार्म का काम शुरू करते हैं। फार्म को बनाने के लिए सबसे पहले अपन यहाँ पे एक चेस्ट लगाएंगे, फिर इसके पीछे अपन हॉपर को कनेक्ट करेंगे और इसके दोनों साइड छः ब्लॉक बाहर की तरफ जाएंगे। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। अब इसी तरीके से इस साइड भी छः ब्लॉक बाहर जाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। उसके बाद में अपन को एक ब्लॉक ऊपर जाना है कुछ इस तरीके से, और फिर इसको अपन बनाएंगे पूरे एट ब्लॉक्स लंबा। तो ये हो गया एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ। कुछ इस तरीके से बनाना है अपन को इसको। अब इसको पूरा कवर कर देते हैं। अब ये करने के बाद में अपन को एक और लेयर ऊपर जाना है और उस लेयर को अपन बनाएंगे सात ब्लॉक्स लंबा। अब ये पूरा हो चुका है, मैंने चारों तरफ इसके बाउंड्री बना दी है। और यहाँ पे ताकि चेस्ट खुल जाए तो अपन यहाँ पे एक स्लैब लगा देंगे ताकि अंदर जो पानी डालेंगे वो बाहर नहीं आएगा। अब अपन को पानी की ज़रूरत होगी तो मैं यहाँ से पानी की बकेट ले लेता हूँ और अंदर चलने के लिए मैं यहाँ पे रास्ता बना लेता हूँ यहाँ से। अब अपन को बस यहाँ पे पूरे पीछे वाली लाइन में पानी डालना है और पानी अपने आप नीचे चले जाएगा।
पूरा होने के बाद में ये कुछ इस तरीके से दिखेगा। तो अगर अपन ऊपर कोई भी सामान डालते हैं वो सीधे चेस्ट में जाएगा। मैंने यहाँ पे बकेट को डाला और वो सीधे चेस्ट में चले गई हॉपर से। अब इसको तैयार करने के बाद में अपन इस साइड आएंगे, यहाँ पे जो सेंटर वाला ब्लॉक है, सेंटर वाले ब्लॉक के थोड़ा राइट में जाएंगे, एक ब्लॉक राइट में जाके तीन ब्लॉक बाहर की तरफ जाएंगे। तो एक दो तीन, ये वाला सेंटर का ब्लॉक, इसके राइट में एक गए, उसके बाद में एक दो तीन। अब इसके ऊपर एक ब्लॉक लगाएंगे और फिर ये जो एक्स्ट्रा ब्लॉक इनको तोड़ देंगे तो ये कुछ इस तरीके का दिखेगा। अब मैं यहाँ पे लैडर लगा देता हूँ और इस पर चढ़ूंगा नहीं ऊपर मैं। अब यहाँ पे आके मेरे को लगाना है ऑब्जर्वर, तो ऑब्जर्वर को कुछ इस तरीके से लगाऊंगा मैं। इन दो को लगा दिया। अब नीचे वाले को तोड़ के ये हो चुका है पूरा तैयार। अब मैं ऊपर जाके देखूंगा तो यहाँ पे लाइट जल रही होगी, तो अपना ये पूरा तैयार हो चुका है। अब अपन को यहाँ पे इसको हटा देना है, ये ब्लॉक्स को भी हटा देना है। अब ये करने के बाद में अपन ऊपर जाएंगे। इसके ऊपर जाने के बाद में लेफ्ट की तरफ अपन को एक डर्ट का ब्लॉक लगाना है। डर्ट हो या ग्रास कुछ भी चलेगा, उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब इसके बाद में यहाँ पे अपन को एक डिस्पेंसर लगाना है कुछ इस तरीके से। ये डिस्पेंसर हो गया, तो इसके ऊपर अपन अपनी लीवर लगा देंगे तो ये अपना डिस्पेंसर चालू हो जाएगा। ये इसको ऑन ऑफ करने के लिए स्विच हो गया। अभी के लिए इसको ऑफ कर देते हैं। इसके बाद में अपन को इसमें बोन मील डालनी पड़ेगी, तो इसलिए यहाँ पे मैं पहले इसको चेस्ट से कनेक्ट कर देता हूँ। चेस्ट के लिए अपन यहाँ पे एक हॉपर लगाएंगे और फिर अपन इसमें अपनी बोन मील डाल सकते हैं, तो पेड़ अपने आप बड़े होते जाएंगे। अब मैं नीचे आके यहाँ पे कंपैरेटर लगाऊंगा। कंपैरेटर लगाने के लिए एक ब्लॉक इस साइड जाएंगे, फिर एक कंपैरेटर कुछ इस तरीके से लग जाएगा। उसके बाद में इस साइड एक ब्लॉक आके यहाँ पे अपन को पिस्टन लगाना है, तो पिस्टन के लिए मैं यहाँ पे लगाता हूँ। यहाँ पे टोटल पाँच पिस्टन लगेंगे, तो एक हो गया, दो हो गया, तीन, चार और ये पाँच, टोटल पाँच पिस्टन लग जाएंगे कुछ इस तरीके से। यहाँ पे अपनी चेस्ट हो गई, यहाँ पे अपना हॉपर और डिस्पेंसर हो गया, तो ये पूरा कुछ इस तरीके से तैयार हो जाएगा। अब अपन को इसके ऊपर जाना है, दो ब्लॉक ऊपर जाके यहाँ पे एक स्लैब लगा देंगे ताकि जो पेड़ है वो ज़्यादा बड़े नहीं बने। तो कुछ इस तरीके से लगा दिया, कुछ ऐसा दिखेगा ये। अब इसके बाद में अपन वापस नीचे जा सकते हैं, ये तोड़ दूंगा मैं सारे ब्लॉक्स। अब ये करने के बाद में अपन यहाँ पे थोड़ा रेडस्टोन का कुछ सिस्टम बनाएंगे, तो उसको एकदम ध्यान से देखना। सबसे पहले एक कॉबलस्टोन यहाँ पे लगेगा, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे और फिर एक यहाँ पे, कुछ इस तरीके से दिखेगा। ये वाला अपन को ज़रूरी नहीं है, ये वाला भी ज़रूरी नहीं है। इसके बाद में अपन को एक ऑब्जर्वर लगाना है, उसका फेस इस डायरेक्शन में होगा ताकि जो सिग्नल है वो इस ब्लॉक पे आएगा। तो कुछ इस तरीके से लग जाएगा, नहीं गलत लगा, चलो अब ये सही लग चुका है। इसके आंखें इस साइड होंगी और इसका जो पीछे वाला हिस्सा है वो इस साइड होगा, तो ये अपने आप रेडस्टोन का सिग्नल देगा तो इधर आ जाएगा। अब अपन को जो ऊपर का पूरा जो सिस्टम बनाना है उसको एकदम ध्यान से देखना, क्योंकि बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है। तो एक बार इसको सही बना दोगे तो फार्म आपका एकदम सही से काम करेगा। बस उसको थोड़ा ध्यान से देखना और एकदम एग्जैक्टली बनाना।
ये पूरा बनने के बाद में कुछ इस तरीके का दिखेगा जैसे ही दिख रहा है, पूरा ऐसे एक पैटर्न आएगा और ऊपर इस पर रेडस्टोन लगा के एकदम ऊपर तक कुछ इस तरीके से दिख जाएगा। आप देख सकते हो कि ये वाला ब्लॉक सीधे जो नीचे वाला सेंटर वाला ब्लॉक था उसके ऊपर है। अब अपन को यहाँ पे बनाना है टीएनटी डुप्लीकेटर, जिससे अपने टीएनटी गिरेंगे नीचे और अपने पेड़ टूटेंगे। तो चलो टीएनटी डुप्लीकेटर का काम करते हैं। अब यहाँ पे मैंने एक रिपीटर लगा दिया है। अब मैं थोड़ा बाहर की तरफ जाके ब्लॉक लगाता हूँ ताकि अपन स्लाइम ब्लॉक लगा सकें। अब अपन को यहाँ पे स्टिकी पिस्टन लगाना है सबसे पहले तो। स्टिकी पिस्टन के आगे अपन लगाएंगे स्लाइम ब्लॉक और दूसरा नीचे लगेगा, तो मैं थोड़ा नीचे जाने के लिए यहाँ पे पानी डालता हूँ। अब पानी के अंदर से अपन यहाँ पे लगा देंगे स्लाइम ब्लॉक कुछ इस तरीके। अरे नहीं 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 नहीं, कुछ इस तरीके से एल शेप का बन जाएगा ये, ऐसा कुछ दिखेगा। अब फिर से अपन को एक और लगाना है यहाँ पे, तो उसके लिए मैं फिर से नीचे जाता हूँ। अब स्लाइम ब्लॉक मैंने लगा दिया, एक एल ऐसा और दूसरा एल ऐसा, कुछ ऐसा दिखेगा ये। अब ये पूरा करने के बाद में अपन इस साइड आएंगे, अपन को यहाँ पे लगानी होगी एक फेंस। तो मैं यहाँ पे फेंस लेता हूँ, एक फेंस को कुछ इस तरीके से लगा दिया मैंने। अब यहाँ पे डिटेक्टर रेल लेता हूँ और यहाँ पे मैंने इस पर स्लाइम ब्लॉक को लगा दिया, तो ये कुछ ऐसा दिखेगा। अब मैं थोड़ा दूर चले जाता हूँ। अब ये करने के बाद में अपन नीचे की तरफ जाएंगे। नीचे जाने के लिए मैं पानी डालूंगा, उसके बाद में यहाँ पे मैं लगाऊंगा कोरल का ब्लॉक और यहाँ पे टीएनटी। तो ये अपना पूरा तैयार हो चुका है अपना डुप्लीकेटर। अब पानी को ले लेते हैं वापस और चलो नीचे चलते हैं। अब जो अपन को करना है वो लास्ट काम ये है, अपन को यहाँ पे पहले जाना है जल्दी से। ऊपर जाने के बाद में इधर आके मैं यहाँ पे एक और कॉबलस्टोन लगा दूंगा ताकि पिस्टन को सिग्नल मिल जाए। और ये तो चलो अब अपना फार्म पूरा हो चुका है। अब बस इसमें बोन मील डालनी है। बोन मील मैं लेके आ जाता हूँ घर से, मेरे पास चेस्ट में रखी हुई है, तो मैं जल्दी से लेके आ जाता हूँ और फिर अपन इसको चालू करके देखते हैं। अब मैं आ चुका हूँ यहाँ पे वापस, मैं ले आया हूँ अपने साथ में थोड़ी सी सैपलिंग्स और बोन मील। तो अब अपन को बस ऊपर जाना है, इसके ऊपर चेस्ट में और डिस्पेंसर में अपने बोन मील को भर दूंगा। अब अपना फार्म पूरी तरीके से तैयार है, बस इसको चालू करना है और ये अपना डिस्पेंसर चालू हो जाएगा। अब बस मेरे को यहाँ पे राइट क्लिक करके खड़े हो जाना है और पेड़ अपने आप उगने लग जाएंगे।
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
तो गाइस फाइनली अपना पूरा वुड का फार्म तैयार हो चुका है। इसमें ओक लॉग अपन को मिल रहा है। अभी मैंने आपको दिखाया कैसे तरीके से काम करता है। ऊपर से टीएनटी गिरते हैं और नीचे जो पेड़ उग रहे हैं उनको तोड़ देते हैं और सारा सामान आके नीचे चेस्ट में कलेक्ट हो जाता है। तो काफ़ी ईजी फार्म है, बस वो थोड़ा रेडस्टोन की थोड़ी दिक्कत है, बाकी ज़्यादा कुछ आइटम्स चाहिए नहीं इसके लिए। बहुत ही ज़्यादा ईजी फार्म है, तो आप लोग भी इसको बना सकते हो अपने सर्वाइवल वर्ल्ड में, ताकि आपको बहुत सारी वुड मिलती रहे। ये ए एफ के फार्म है, मतलब आप एक बार खड़े हो जाओ यहाँ पे तो आपको ढेर सारी वुड मिलती रहेगी। बहुत ही ज़्यादा ईजी फार्म है, तो आप लोग भी बनाना ज़रूर से। तो गाइस कैसा लगा आपको ये वाला फार्म? वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करना, कमेंट सेक्शन में अपने आइडिया और सजेशन जरूर से देना कि मैं और कौन-कौन से नए फार्म्स बनाऊं और क्या-क्या चीज़ें बनाऊं इस सर्वाइवल सीरीज़ में। एंड चैनल पे नहीं हो तो लाल वाले सब्सक्राइब के बटन को जोर से दबा देना। अब मैं मिलूंगा ऐसे एक और धमाकेदार एपिसोड के साथ में, तब तक के लिए बाय गाइस।